आता है सीजन शादी डॉट कॉम का। आज ही डाउनलोड कीजिए।
वो मोहब्बत की चाशनी और चाहत का पैमाना, बस तेरी आरज़ू हो और उल्फत का अफसाना। वो बातों में जादू, वो मन का जीत जाना, कभी आपको हंसाए, कभी खुद का गुदगुदाना। दोस्तों आदाब, मैं तारिक उस्मानी लेकर हाजिर हूँ आपका प्यारा और ख़ास प्रोग्राम Kavi Hazir Hai। DD Urdu लेकर आए हैं आपके लिए एक ऐसा प्रोग्राम जो आपको हंसाएगा, गुदगुदाएगा और कभी-कभी संजीदा कर जाएगा। एक ऐसा प्रोग्राम जो हिंदुस्तान की मुश्तरका तहजीब और अदबी शऊर का गहवारा है। तो किस बात की ताख़ीर है? जी हाँ, Kavi Hazir Hai।
Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir।
दोस्तों, फराज साहब की ज़मीन को एक हास्य कवि ने उल्टा पुल्टा कर दिया है। कहते हैं कि सुना है लोग उसे पेट भर के देखते हैं, अकेले हम हैं जो बस गौर करके देखते हैं। सुना है दिन में उसे बिल्लियां सताती हैं, सुना है रात में चूहे कुतर के देखते हैं। तो हमारे बीच भी एक ऐसे ही शायर हैं, एक ऐसे ही हास्य कवि हैं जिन्हें हम प्रकाश गुप्ता के नाम से जानते हैं। इस्तकबाल करते हैं, सुनते हैं उनकी शायरी। इस्तकबाल है।
Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai।
आप सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार और Kavi Hazir Hai जैसे बेहतरीन प्रोग्राम के लिए दूरदर्शन का बहुत बहुत आभार। यूं तो सब कुछ लिखता हूं, बहुत कुछ लिखता हूं, लेकिन मेरी पहचान इस देश में एक हास्य कवि की है। पिछले दिनों की बात है, मुरारी फिर एक चौराहे पर मिल गया, पूछने लगा, प्रकाश भाई ये बताओ पत्नी किसे कहते हैं? मैंने कहा बे जो पति पे रहे तनी। फिर पूछने लगा ये बताओ पतिव्रता। मैंने कहा बे जो रोज पति से व्रत करवाती हो। फिर पूछने लगा अच्छा ये बताओ पति और पत्नी में क्या अंतर होता है? मैंने कहा देखो बेटा मुरारी ऐसा है, पति है ना एक कान से सुनता है दूसरे से निकाल देता है, पत्नी दोनों कानों से सुनती और मुंह से निकालती है। तब वहां से एक कविता निकल कर आ गई, एक हास्य की रचना आप तक पहुंचाता हूं, आप लोगों को बहुत मजा आएगा, लोग बहुत सुनते हैं प्यार से।
उस कविता को आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि एक पत्नी ने अपने पति से कहा, एक पत्नी ने अपने पति से कहा, कुछ दिल की बात सुनो सुनाओ, मैं आपको कैसी लगती हूं ये तो बताओ। एक पत्नी ने अपने पति से कहा, कुछ दिल की बात सुनो सुनाओ, मैं आपको कैसी लगती हूँ, अरे ये तो बताओ। पति बोला, बात है बिल्कुल सच्ची। पति बोला, बात है बिल्कुल सच्ची, तुम मुझे लगती हो बहुत अच्छी। बात है बिल्कुल सच्ची, तो मुझे लगती बहुत अच्छी। पत्नी बोली, सच्ची, लेकिन ये तो बताओ कितनी अच्छी। पति बोला, अब कितनी अच्छी क्या बताऊं, अरे दिल करता है तुम्हारी जैसी एक और ले आऊं। <laughs> दिल करता है तुम्हारी जैसी एक और ले आऊं। और एक गजल से आपको जोड़ना चाहता हूं, आप एक सीन से जुड़िए। जब बरसात नहीं हो रही होती तो टीवी चैनलों पर एक न्यूज़ आने लगती है, चारों तरफ सूखा सूखा, बरसात कहाँ चली गई, इस तरह की, की न्यूज़ चैनलों पर न्यूज़ होती है। और जब बरसात होती है तो बारिश ने मचाया हाहाकार, इस तरह के सीन आते हैं। तब वहां से एक गजल निकल कर आती। हर एक शेर कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी, आपके किरदार और समाज और देश से जुड़ा है, इस दुनिया से जुड़ा है। मजा लीजिए। सीधे सीधे गजल पर आता हूं कि चार दिन पानी क्या गिरा, चार दिन पानी क्या गिरा, बरसात से डर गए। <laughs> चार दिन पानी क्या गिरा, बरसात से डर गई। अरे लाइट गुल हो गई, अंधेरी रात से डर गए। लाइट यही होता है, बरसात होती है, लाइट गुल हो जाती है। कि चार दिन पानी क्या गिरा, बरसात से डर गए। अरे लाइट गुल हो गई, अंधेरी रात से डर गए। और शेर बहुत ही बारीक आप तक पहुंचाता हूं कि छाती चौड़ी करके भागे तो थे, छाती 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 चौड़ी करके अरे भागे तो थे शहर की तरफ, अब वापस आना पड़ा तो देहात से डर गए। अब वापस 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 आना पड़ा तो देहात से डर गए। और खूब चक्कर काटे तुमने हमारी मोहब्बत के लिए, खूब खूब चक्कर काटे तुमने <laughs> हमारी मोहब्बत के लिए। और अब जब हम आगे बढ़े तो जज्बात से डर गए। अब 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 हम आगे बढ़े तो जज्बात से डर गए। और एक शेर पहुंचाना चाहता हूं, ये आपकी कहानी भी हो सकती, मेरी तो खैर नहीं है, ये किसी की भी कहानी हो सकती थी कि खूब कहते थे, कि खूब कहते थे हिम्मत दिखाओ, खूब कहते थे, खूब कहते थे हिम्मत दिखाओ, घर आओ ले जाओ। खूब कहते थे हिम्मत दिखाओ, घर आओ ले जाओ। अरे जब विदा कराने पहुंचे तो बारात से डर गए, जब विदा कराने पहुंचे तो बारात से डर गए। और आखिरी शेर तक पहुंच गया हूं इस पूरी यात्रा में, इस पूरे सफर में, कि घाव सहने पड़े हमको, कि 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 घाव सहने पड़े हमको, खरोंच ना आने दी तुमको। घाव घाव सहने पड़े हमको, खरोंच ना आने दी तुमको। और हमारे लिए बस एक छोटे से आघात से डर गए, हमारे लिए बस एक छोटे से आघात से डर गए। आप सभी का बहुत बहुत नमस्कार, बहुत बहुत वंदन।
Kavi Hazir Hai.
Kavi Hazir
बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश गुप्ता, आपको हास्य व्यंग की कविताएँ और गज़लें सुना रहे थे। दोस्तों, व्यंग सिर्फ वो नहीं है कि जो हंसा दे, बल्कि उसके अंदर कुछ ना कुछ दर्द भी होना चाहिए। जैसे एक शेर है कि रंग उखड़ जाए तो ज़ाहिर हो पलस्तर की नमी, कह कहा खोद के देखो तो तुम्हें आह मिले। अब चलिए हम हंसी से आह की तरफ चलते हैं। हमारे साथ हैं जनाब शायर मुरादाबादी साहब, उनसे सुनते हैं उनकी गज़लें, इस्तकबाल करते हैं। तशरीफ़ लाएं।
Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir.
दोस्तों आदाब, मैं शायर मुरादाबादी। सबसे पहले मुबारकबाद पेश करूँगा दूरदर्शन को कि जितने जिसने इतनी खूबसूरत महफिल में हमें इनवाइट किया। मतलब देखिए कि तुम ही जब बढ़कर नहीं आए तो गठरी बांध ली, तुम ही जब बढ़कर नहीं आए तो गठरी बांध ली, हमने अपने पाँव से सौ बार रस्सी बांध ली। तुम ही जब बढ़कर नहीं आए तो गठरी बांध ली, हमने अपने पाँव से सौ बार रस्सी बांध ली। तजुर्बा उनको नहीं था और हमें भी इश्क का, तजुर्बा उनको नहीं था और हमें भी इश्क का, हंसते हंसते यूं गले में हमने घंटी बांध ली। तो शेर मुलाहिज़ा कीजिएगा कि तोतले लफ्ज़ों ने रखे जब मेरी आंखों पे हाथ, तोतले लफ्ज़ों ने रखे जब मेरी आंखों पे हाथ, मैंने फिर चुपचाप से आंखों पे पट्टी बांध ली। और मतलब देखिएगा कि तुझे मैंने चुन लिया था तेरी ज़ात से भी पहले, तुझे मैंने चुन लिया था तेरी ज़ात से भी पहले, मुझे तूने मात दे दी मेरी मात से भी पहले। और तुझे क्या खबर है शायर, मैंने शेर कह दिया था, तुझे क्या खबर है शायर, मैंने शेर कह दिया था, फैलात फायलात उन फैलात से भी पहले, फैलात फायलात उन फैलात से भी पहले। मतलब देखिएगा कि मकबरे भी हैं आस्ताने हैं, मकबरे भी हैं आस्ताने हैं, मिलने जुलने के दस बहाने हैं। मकबरे भी हैं आस्ताने हैं, मिलने जुलने के दस बहाने हैं, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, मौत के सैकड़ों बहाने हैं, मौत के सैकड़ों बहाने हैं। गज़ल तरन्नुम से फिर इजाज़त चाहूँगा। देखिए आगे, खुद ही खुद का रकीब लड़का हूँ, खुद ही खुद का रकीब लड़का हूँ, मैं भी कितना अजीब लड़का हूँ, खुद ही खुद का रकीब लड़का हूँ। शेर मुलाहिज़ा कीजिए। तुम किसी मीर की गज़ल हो मैं, तुम किसी मीर की गज़ल हो, मैं चार दिन का अदीब लड़का हूँ। तुम परिस्तान की हो शहजादी, तुम परिस्तान की हो शहजादी, शहर का मैं मुईब लड़का हूँ, शहर का मैं मुईब लड़का हूँ। बहक सकता हूँ आइए ना हुजूर, बहक सकता हूँ आइए ना हुजूर, मेरे इतने करीब लड़का हूँ, मेरे इतने करीब लड़का हूँ। मक्ता मुलाहिज़ा कीजिए कि जिसको शायर पुकारते हैं जनाब, जिसको शायर पुकारते हैं अदीब, मैं वो ही खुश नसीब लड़का हूँ, मैं वो ही खुश नसीब। मतलब मुलाहिज़ा कीजिएगा कि बस तुम्हें लकीर बुननी है, परी बन जाएगी। बस तुम्हें लकीर बुननी है, परी बन जाएगी, पेंसिल फिर खुद ही जादू की छड़ी बन जाएगी। बस तुम्हें लकीर बुननी है, परी बन जाएगी, पेंसिल फिर खुद ही जादू की छड़ी बन जाएगी। जब तलक मैं नहीं कहूँ आंखें ना अपनी खोलना, जब तलक मैं नहीं कहूँ आंखें ना अपनी खोलना, देखना कुछ देर में सुई घड़ी बन जाएगी। जब तलक मैं नहीं कहूँ आंखें ना अपनी खोलना, देखना कुछ देर में सुई घड़ी बन जाएगी। लाओ दिखलाओ मुझे तुम क्या बना कर लाए हो, लाओ दिखलाओ मुझे तुम क्या बना कर लाए हो। तुम जो पढ़ लिख जाओगे तो ज़िंदगी बन जाएगी, तुम जो पढ़ लिख जाओगे तो ज़िंदगी बन जाएगी। तुम मेरे इन खाली हाथों पे ना जाना दोस्तों, तुम मेरे इन खाली हाथों पे ना जाना दोस्तों, दो लकीरें खींच दूँ तो झोपड़ी बन जाएगी। तुम मेरे इन खाली हाथों पे ना जाना दोस्तों, दो लकीरें खींच दूँ तो झोपड़ी बन जाएगी। और मैंने बस यूं ही जुनू में खींच डाली थी लकीर, मैंने बस यूं ही जुनू में खींच डाली थी लकीर, क्या खबर थी मुझको ये तेरी गली बन जाएगी, क्या खबर थी मुझको ये तेरी गली बन जाएगी। और मतलब मुलाहिज़ा कीजिएगा कि महका कर तुमको खुशबू दिखलाता हूँ, महका कर तुमको खुशबू दिखलाता हूँ, मैं लिख कर तुमको उर्दू दिखलाता हूँ। महका कर तुमको खुशबू दिखलाता हूँ, मैं लिख कर तुमको उर्दू दिखलाता हूँ। दो मिसरों में तुम क्या क्या कह सकते हो, दो मिसरों में तुम क्या क्या कह सकते हो, फैला कर तुमको बाजू दिखलाता हूँ। दो मिसरों में तुम क्या क्या कह सकते हो, फैला कर तुमको बाजू दिखलाता हूँ। और मेरी झोली में कुछ कंकर पत्थर हैं, मेरी झोली में कुछ कंकर पत्थर हैं, आओ मैं तुमको जादू दिखलाता हूँ, आओ मैं तुमको जादू दिखलाता हूँ। और मतलब मुलाहिज़ा कीजिएगा कि खिरत का इश्क में सिक्का परेशानी से चलता है, खिरत का इश्क में सिक्का परेशानी से चलता है, चलाए जाओ जब तक काम आसानी से चलता है। खिरत का इश्क में सिक्का परेशानी से चलता है, चलाए जाओ जब तक काम आसानी से चलता है। खिरत वालों को क्या मालूम इस राह मोहब्बत में, खिरत वालों को क्या मालूम इस राह मोहब्बत में, वही आगे निकलता है जो नादानी से चलता है। खिरत वालों को क्या मालूम इस राह मोहब्बत में, वही आगे निकलता है जो नादानी से चलता है। मैं अपने मिसराए अव्वल पे इतनी दाद लेता हूँ, मैं अपने मिसराए अव्वल पे इतनी दाद लेता हूँ कि जितना काम उसका मिसराए सानी से चलता है। मैं अपने मिसराए अव्वल पे इतनी दाद। जी आदाब।
बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शाहिर मुरादाबादी साहब, बहुत उम्दा गज़लें सुनाई। उन्होंने कहा कि आइए अब आपको मैं जादू दिखलाता हूँ। तो क्या आप भी जादू देखना चाहते हैं? तो देखिए जादू। हमारे बीच हैं आगरा से सलोनी राणा साहिबा। अब आपको मैं क्या बताऊं, मुझे तो सिर्फ परवीन शाकिर का ये शेर याद आता है कि लड़कियां बैठी थी पाँव डालकर, रोशनी सी हो गई तालाब में। तो उन्हीं से सुनते हैं उनकी शायरी। इस्तकबाल करते हैं मोहतरमा सलोनी राणा साहिबा का। इस्तकबाल है।
Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं मोहब्बतों के शहर से आई सलोनी राणा आप सबका इस्तकबाल करती हूँ। DD Urdu का बहुत बहुत शुक्रिया, Kavi Hazir Hai की टीम का बहुत बहुत शुक्रिया कि मुझे उर्दू के मंच से, इतने लाजवाब मंच से आपने जोड़ा है। मैं चार मिसरों से आप सबका इस्तकबाल करती हूँ, सुनिएगा। प्यार का आसमान है उर्दू, इश्क की पासबान है उर्दू, सारी दुनिया में धूम है जिसकी, सारी दुनिया में धूम है जिसकी, कितनी मीठी ज़बान है उर्दू, कितनी मीठी ज़बान है उर्दू। एक मेरी प्यार की गज़ल है, मेरे दिल के बहुत करीब है और जब प्यार की बात आती है तो वो गज़ल सबसे पहले मेरे होठों पर चली आती है। मैं वो गज़ल आप तक पहुंचाना चाहती हूँ, आप सबका प्यार भी मुझे इसी तरह मिले जिस तरह प्यार से मैंने उस गज़ल को लिखा है। सुनिए। अब तो मेरे होठों पे बस तेरी कहानी है, अब तो मेरे होठों पे, अब तो मेरे होठों पे एक तेरी कहानी है। कैसी ये मोहब्बत है, कैसी ये मोहब्बत है, कैसी ये जवानी है, कैसी ये मोहब्बत है, कैसी ये जवानी है। मजहबों के पिंजरे में लाख कैद कर लो पर, मजहबों के पिंजरे में, मजहबों के पिंजरे में लाख कैद कर लो पर, दिल के इस परिंदे ने, दिल के इस परिंदे ने बात किसकी मानी है, दिल के इस परिंदे ने बात किसकी मानी है। लफ्ज़ ही जताते हैं, लफ्ज़ ही छुपाते हैं, लफ्ज़ ही जताते हैं, लफ्ज़ ही जताते हैं, लफ्ज़ ही छुपाते हैं। कौन ऐसा वैसा है, कौन ऐसा वैसा है, कौन खानदानी है, कौन ऐसा वैसा है, कौन खानदानी है। जिस तरह हम लोग यहाँ इस महफिल में आते हैं और अपना सारा गम भूल जाते हैं, उसको नज़र करती हूँ, सुनिएगा। एक तरफ है अपना गम, एक तरफ है ये महफिल, एक तरफ है अपना गम, एक तरफ है अपना गम, एक तरफ है ये महफिल। हमको मरते मरते भी, हाँ हमको मरते मरते भी शायरी सुनानी है, हमको मरते मरते भी शायरी सुनानी है। और आखिरी शेर मैं खुद को नज़र करती हूँ, सुनिएगा।
वक्त ने सिखाया है ये हुनर सलोनी को, वक्त ने सिखाया है, वक्त ने सिखाया है ये हुनर सलोनी को, बात क्या बतानी है, हाँ बात क्या बतानी है, बात क्या छुपानी है, अब तो मेरे होठों पे बस तेरी कहानी है, कैसी ये मोहब्बत है, कैसी ये जवानी है, कैसी ये मोहब्बत है, कैसी ये जवानी है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार आप सभी का।
बहुत बहुत शुक्रिया सलोनी राणा साहिबा से आप गज़लें सुन रहे थे। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं, एक ऐसे शायर की तरफ चलते हैं, एक ऐसे अदीब की तरफ चलते हैं जिनकी मुकम्मल शख्सियत से, जिनकी शायरी से आपको हिंदुस्तान की महक आएगी, हुब्बुल वतनी की महक आएगी, वतन की खुशबू आएगी। दोस्तों, आइए इस्तकबाल करते हैं बहुत इज़्ज़त और एहतराम के साथ, इस शेर के साथ कि वतन की खाक ज़रा एड़ियाँ रगड़ने दे, वतन की खाक ज़रा एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है पानी यहीं से निकलेगा। इस्तकबाल कीजिए फ़ारूक बिजनौरी साहब का। तशरीफ़ लाइए सर।
Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai.
आपकी खिदमत में फ़ारूक बिजनौरी का आदाब। दूरदर्शन DD Urdu का दिल की गहराइयों से खैर मकदम करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ कि नाचीज़ को मौका दिया। आइए हज़रात, इस शेर के साथ अपनी शायरी का आगाज़ करता हूँ कि ये ज़मीं वो ज़मीं है जहाँ प्यार से, ये ज़मीं वो ज़मीं है जहाँ प्यार से तेरी गोदी में खेले है गंगो जमन, मेरे प्यारे वतन, मेरे प्यारे वतन। और नग़मे इसके तू गाता है शामो सहर, नग़मे इसके तू गाता है शामो सहर, तुझ में देखी है फ़ारूक ऐसी लगन, मेरे प्यारे वतन, मेरे प्यारे वतन। और वतन के नाम ये गीत पेश कर रहा हूँ, देखें। ये मेरा वतन, मेरा वतन, मेरा वतन है, ये मेरा वतन, मेरा वतन, मेरा वतन है।
हर लम्हा जहाँ प्यार मोहब्बत का चलन है, हर लम्हा जहाँ प्यार मोहब्बत का चलन है। कश्मीर की वादी में है जन्नत का नज़ारा, कोहसारों से मिलता है हिफाजत का इशारा। लगता है कि जैसे कोई पर्दे में दुल्हन है, ये मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन है। हैं मंदिरों मस्जिद तेरी पेशानी की ज़ीनत, मिलता है जहाँ ताज से पैगाम मोहब्बत, मिलता है जहाँ ताज से पैगाम मोहब्बत। गंगा का हमेशा यहाँ जमुना से मिलन है, ये मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन है। कोहसारों पे चांदी सी लगे बर्फ की चादर, झरने भी मचलते हैं जहाँ मस्ती में आकर, झरने भी मचलते हैं जहाँ मस्ती में आकर। पड़ती है जहाँ वक्त सहर पहली किरण है, ये मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन है, ये मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन है। मौसम के हंसी फूलों से महके हैं फ़ज़ाएँ, दामन को तेरे चूमती बल खाती हवाएं, दामन को तेरे चूमती बल खाती हवाएं। पड़ती है जहाँ वक्त सहर पहली किरण है, ये मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन है। फौलाद के सीने की है सरहद पे चट्टाने, जांबाज जहाँ भरते हैं हर वक्त उड़ाने।
जांबाज जहाँ भरते हैं हर वक्त उड़ाने, हाथों में है बंदूक बंधा, सर पे कफन है। ये मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन है। ये मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन है। आइए हज़रात, एक गज़ल के चंद अशार पेश कर रहा हूँ, समाअत फरमाएं। मोहब्बत में न जाने किस कदर आंसू बहाए हैं, मोहब्बत में न जाने किस कदर आंसू बहाए हैं, भुलाना जितना भी चाहा वो उतने याद आए हैं, भुलाना जितना भी चाहा वो उतने याद आए हैं। और शेर देखें कि ये तन्हा, ये खामोशी, ये शब भर जागते रहना, ये तन्हा, ये खामोशी, ये शब भर जागते रहना, हमारा हाल क्या पूछो ज़माने के सताए हैं, हमारा हाल क्या पूछो ज़माने के सताए हैं। और मक्ता और पेश कर रहा हूँ, देखें कि माजरत के साथ कि तरन्नुम से पढ़ी सबने गज़ल फ़ारूक महफिल में, तरन्नुम से पढ़ी सबने गज़ल फ़ारूक महफिल में, हमारा नाम जब आया वो सुनकर मुस्कुराए हैं, मोहब्बत में न जाने किस कदर आंसू बहाए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब फ़ारूक बिजनौरी साहब, बहुत उम्दा गज़लें सुनाई। आइए दोस्तों, अब वक्त हो चला है आपसे इजाज़त लेने का। नौजवान शायर रियाज तारिक का ये शेर कि अब थक गए हैं हम तो सफ़र भी तमाम हो, सूरज भी घर को जाए हमारी भी शाम हो। लेकिन ये शेर मैंने ऐसे नहीं सुनाया कि हमारी शाम हो जाए, बल्कि इसलिए सुनाया कि शाम के बाद फिर सहर आती है, उसी सहर के इंतज़ार में आपको खुदा हाफिज़।
Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai. Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai. Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai, Kavi Hazir Hai.
इतनी जल्दी पैसे डबल।
ओह, जमा करोगे तो फिर भुगतोगे। यहाँ लाओ। ऐसी लुभाने वाली स्कीम्स में पैसे जमा करना यानी धोखे का इम्कान।